हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मोगरे के प्लांट्स में आप फूल किस तरह से ले पाओगी, क्योंकि मोगरे का प्लांट्स गर्मी के मंथ में क्या होती है कि अधिक मात्रा में ये फूल हमारा खिलती है और इस तरीके से खिलती है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से जैसे कि आपके को नज़र आ रही होगी कि यहाँ पर हमारा फूल किस तरह से खिली हुई है, लेकिन ये फल फूल खिलते ही क्या हो, हो रहा है, हमारा झड़ जा रही है। इस तरह से हमारे पौधे से फूल नीचे निकल कर गिर जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो गमले में फूल खिली ही है, लेकिन इसमें गिर गई है। लेकिन अब आपको इसको रोकना होगा, क्योंकि ये पौधे पर हमें लग रहा है कि कुछ कैल्शियम की कमी है, इसके कारण से हमारा प्लांट्स इस तरह से फूल खिलते हैं, ये गिर जाती है। तो इसको आपको कैसे रोकना होगा, किस तरह से रोकना होगा, सो मैं आपको आज जानकारी देने जा रही हूँ। आप मेरी वीडियो पर अगर नए हो तो मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह से हम आपको मोगरे के प्लांट्स के बारे में कुछ नए ट्रिक की जानकारियाँ देने जा रही हूँ, जिसे देखकर आप हैरान हो जाओगे। दोस्तों आइए तो हम आप किन चीज़ों का इस्तेमाल करना होगा सो मैं आपको आज बताती हूँ। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि ये टैबलेट, ये टैबलेट को आप देख सकते हो, ये कैल्शियम का टैबलेट है। ये नहीं कि आपको अगर घर पे कोई भी एक्सपायर हो या किसी तरह का टैबलेट हो तो आप उस टैबलेट को पौधे पर इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये टैबलेट अगर हम एक पौधे पर डाल देते हैं तो जैसे आपका बॉडी में एनर्जी और उसमें ताकत हो जाती है कैल्शियम की पूर्ति, उसी तरह से ये टैबलेट भी हमारे पौधे को कैल्शियम को पूर्ति करती है और इस तरह से इनके ब्रांच निकालने में मदद करती है। तो दोस्तों इसको डालना कैसे है, किन तरीकों से डालना है, सो मैं आपको आज जानकारी दूंगी, क्योंकि इस तरह से टैबलेट को आप बेकार समझकर फेंके ना, इनको यूज में ले ले। और भी किसी तरह का भी टैबलेट हो, ये नहीं कि कैल्शियम का ही टैबलेट हो, एक्सपायरी डेट किसी भी टैबलेट को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं कि इन टैबलेट को डालना कैसे है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस तरीके से जैसे टैबलेट हम निकालते हैं उस तरीके से हम यहाँ पर एक टैबलेट को निकाल लिए हैं। अब इनको आपको करना क्या है, इस तरीके से टैबलेट को आपको टैबलेट को आपको डालना है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इनकी मिट्टियाँ हैं, जो मिट्टियाँ में इस तरह से टैबलेट को आप दबा सकते हो। यहाँ पर कंप्लीट इस मिट्टी में इसको दबा दे।
तो देखिए हम यहाँ पर इस टैबलेट को दबा दिए हैं। अब इसको क्या करना है, आप हल्की मिट्टी से दबा दें। फिर उसके बाद हम इसमें कुछ देर के बाद हम पानी डालेंगे, नहीं तो हम इसी टैबलेट का फर्टिलाइज़र बनाकर आपको पौधे पर डालकर दिखाऊँगी। क्योंकि इस तरीके से अगर फूल झड़ जाती है तो इन फूलों को रोकना होगा, नहीं तो एक भी फूल फूल हमारे पौधे पर लगेगी ही नहीं, क्योंकि ये ढेर सारे गुच्छे में फूल हमारा खिल रही है, तो इनको रोकना ही होगा। तो चलिए हम आपको अब टैबलेट को इस पानी में बनाकर बताती हूँ, इनके लिक्विड बनाकर बताती हूँ, क्योंकि इस तरीके से हम एक लीटर पानी ले लिए हैं। एक लीटर में कंप्लीट आप कम से कम दो टैबलेट का यूज लें कि एक टैबलेट इस पर बिल्कुल भी काम नहीं करेगी, तो आपको दो टैबलेट का इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से हम देखिए यहाँ पर पानी में एक टैबलेट डाल दिए हैं। एक टैबलेट आपको और भी इसको डालना है और इसको पाँच मिनट के लिए आपको छोड़ देना है, ना कि आप इसको तुरंत घोल लें, क्योंकि ये धीरे धीरे पानी में जाकर देखिए किस तरह से ये कन्वर्ट हो रही है। ये बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये फूल जाएगी और फूलने के बाद ये फर्टिलाइज़र बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन दोस्तों ये हमारा एक लीटर पानी है, एक लीटर पानी और भी इसमें आपको प्लेन पानी का आवश्यकता पड़ेगी और वो पानी आपको डालना है और इसको फिर आप डालकर पौधे पर बहुत ही सुंदर से ये आप डाल सकते हो और इनका रिस्पॉन्स देख सकते हो। दोस्तों ये पानी में डालते ही देख सकते हैं कि किस तरह से ये घुल गई है। हमारा ये टैबलेट आप देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन तरीके से यहाँ पर घुल कर ये अच्छी तरह से हो गई है। तो चलिए हम आपको अब इनके फर्टिलाइज़र बनाकर बता तो दोस्तों देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने घोल लिया है और इसमें पानी मैंने हाफ लीटर जो डाली थी और हाफ लीटर प्लेन पानी मिलाकर रखी हूँ। अब आपको इस पौधे पर डालकर मैं दिखा रही हूँ कि आपको डालना कैसे है। तो जैसे कि एक पौधे के लिए आप कम से कम सौ एम एल तक डाल सकते हो, अधिक ना डालें क्योंकि अधिक भी डालने से हमारा पौधे पर नुकसान करती है। तो दोस्तों इसी तरह से आप फर्टिलाइज़र बनाकर अपने प्लांट्स पर डालें और अपनी ख़राब टैबलेट को, एक्सपायरी एक्सपायर हुई टैबलेट को आप बिल्कुल भी उसका फेंके नहीं, उनको कचड़े समझ कर ना फेंके, उनको इस्तेमाल के रूप में आप यूज करें। और यूज करने का तरीका भी आप जान लें कि किस तरह से यूज करना है और अपने पौधे को हेल्दी और स्वच्छ सुंदर बनाना है। क्योंकि दोस्तों अभी गर्मी के मंथ में हमारे अधिक पौधे में मिलीबग का अटैक आ रही है और इसके कारण से हमारा प्लांट्स मर रही है। तो बचा बचाने के लिए हमारे प्लांट्स पर कुछ कुछ ट्रिक को, नुस्खा को अपनाना होता है। उसी, इसी नुस्खा को अपनाकर अपने प्लांट्स को बचा पाओगे, नहीं तो ये प्लांट्स भी आपका मर जाएगी। इस तरह से इनकी कलियां सूख रही है, इनकी पत्तियां सूख जाएगी, इनकी टहनियाँ सूख जाएगी और फिर आपका फ्लावर बिल्कुल भी नहीं खिलेगी। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो आपको अगर पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।